इस कोरोना मामारी में व्रीद लोग भी सुरक्षित रह सके और व्रीद लोगों को भी कोरोना का वैक्सिन दिया जा रहा है इसको लेकर प्रशासन के द्वारा लगातार कारे किया जा रहा है आज इसी गड़ी में कालचिनी प्रखन में शाट वर्ष से अधिक वर्ष के व्रिद लोगों के घरों में जाकर वैक्सिन देने का कारे प्रशासन के द्वारा किया गया आज काल्चिनी प्रकन के चिंचिला चायबगान के आप डिविजन में आलिपूर द्वार के जीला सासक एसके मीना और काल्चिनी के वीडियो प्रशान बर्मन के उपस्तिती में 60 से उपर के व्रीद लोगों के घरों में पहुंच उन्हें कोरोना का वैक्सिन लगाया गया है आलिपूर द्वार के जीला सासक एसके मीना ने कहा कि चायबगान चेतर में रहने वाले लोग व्रीद होने के कारण और वीविन असुविदा के कारण वैक्सिन कैम तक नहीं पहुच पा रहे हैं इन्हीं लोगों के समस्या को ध्यार में रखकर और व्रीदो को वैक्सिन दिया जा रहा है उन्होंने कहा कि आज कालजीनी चेतर में भी कुल साथ व्रीदो के घरों में पहुच उन्हें कोरोना का वैक्सिन दिये जाने का वैवस्था किया गया उन्हों ने का कि अलीपुर्द्वार जिला के विविन जगाओं में व्रित के घरों तक पहुंच वैक्सिन दिया जा सके इसको लेकर प्रयास किया जा रहा है अब लोग पता है कि हमारे रजी की मानिया मुच्च मंतरी ने लास्ट में में वह बोला कि वेक्सिनेशन जो पोसे से उसको स्ट्रीम्लाइन करना है वेक्सिनेशन करमसुची इसका नाम है और हम लोग पता हैं विसकली जो लुटेशकर कई अच्क वेक्सिनेशन करमसुची जो इतना सिने सेटीजन है और जिनका साथ से पर एज है उनको आइडेंटिफाई करके लोग को पर टीम है बाड़ी बाड़ी जाके उन लोग को हम लोग वैक्षिनेशन दे दे रहे हैं उसके साथ साती कुछ मास्ट, सेनेटाइजर और दूसरे चीज भी हम लोग उनको दे र लिए हम लोग उनके पास पहुंच जा रहे हैं तो अच्छा हो जोग है और बाकी टी गार्डन में भी हम लोग इसको एक्सेंट करेंगे ता विजी हेल्प वीडियो और भी मुस्क्राइब अलिपूर्दवार के जिला सासक एसके मिना ने कहा कि चायबगान छेत्र में रहन होने के कारण और विविन असुविदा के कारण वैक्सिन कैम तक नहीं पहुंच पा रहे हैं इन्हीं लोगों के समस्या को ध्यान में रखकर और व्रिद्वों को वैक्सिन दिया जा रहा है उन्होंने का कि अलिपूर्दवार जिला के विविन जगाओं में व्रिद के घरो तक पहुंच वैक्सिन दिया जा सके इसको लेकर प्रियास किया जा रहा है